देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको देखिए गूगल दिखाई देता है, गूगल पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए, अब आपको यहाँ पर ये सर्च बार दिखाई देगी, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है ग्रोथ ड्रीम इंडिया। ये देखिए लिखा आ गया ग्रोथ ड्रीम इंडिया। इस तरह से आपको ग्रोथ ड्रीम इंडिया लिखकर सर्च कर लेना है। अब देखिए, सबसे पहली वेबसाइट है लॉगिन के लिए आपकी, यहाँ पर लिखा है growth growth dream India dot com login. तो यहाँ पर आपको ये लॉगिन लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, देखिए आप यहाँ पर इस पेज पर आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है, आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड फिल करके लॉगिन कर लेना। तो चलिए यूज़र आईडी और पासवर्ड लिखकर फिल कर लेते हैं। अब लॉगिन लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपको, इस लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे, अब देखिए आपके सामने ये पॉपअप आएगा, इसे आपको बंद कर देना है। यहाँ पर आपका आईडी लॉगिन हो जाएगा। आपको आईडी लॉगिन होने के बाद यहाँ पर देखिए ये तीन पॉइंट दिखाई देते हैं, डैश, तीन डैश, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना थ्री डैश पर। इसके बाद देखिए आपको प्रोफाइल का एक ऑप्शन है सबसे पहले डैशबोर्ड के नीचे, ये प्रोफाइल पर आपको क्लिक करना है। अब आपको क्या करना है, आपका जो प्रोफाइल है सबसे पहले उसे अपडेट करना है। केवाईसी करने से पहले आपको प्रोफाइल अपडेट करना मैंडेटरी है, क्योंकि आपका जब प्रोफाइल में जो डिटेल है वो गलत हो गई तो आप केवाईसी आपकी गलत हो जाएगी। इसलिए पहले प्रोफाइल को अपडेट कर लें। यदि गलती से आपका आईडी बनाते समय नाम गलत हो गया तो वो आप यहाँ पर सुधार भी सकते हैं। तो यहाँ पर अपडेट प्रोफाइल पर जाएंगे आप। अब सबसे पहले आपको फ़ोटो अपलोड करने का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो क्या करेंगे आप, सबसे पहले अपना प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पर अपलोड कर देंगे। तो चलिए प्रोफाइल फ़ोटो अपलोड कर देते हैं। प्रोफाइल फ़ोटो अपलोड करने के लिए आपको देखिए चूज़ फाइल लिखा आता है, यहाँ पर चूज़ फाइल पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे तीन ऑप्शंस आते हैं। कैमरे से यदि आप तुरंत फ़ोटो खींचना चाहते हैं, आपके मोबाइल से करंट की फ़ोटो अपलोड करना चाहते हैं तो कैमरा का यूज़ कर सकते हैं, या फिर फाइल्स पे जाके आप आपकी खींची हुई जो फ़ोटो है पुरानी, आपके मोबाइल में यदि आपका फ़ोटो है तो वो अपलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर मोबाइल में जो फ़ोटो है वो अपलोड करेंगे, तो उसके लिए फाइल्स पर जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए वो फ़ोटो आपको ढूंढ लेना है जो फ़ोटो आपने जहाँ पर रखा हुआ है, इसको ऊपर नीचे करके भी आप देख सकते हैं। हमारे में फ़ोटो ऊपर ही है, इसलिए हम इसे ऊपर ही सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरह से आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे फ़ोटो सेलेक्ट हो जाएगा और अपलोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अपलोड करेंगे देखिए प्रोफाइल इमेज अपडेटेड ये लिखा आ जाएगा। यहाँ ओके पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए आपका यहाँ पर फ़ोटो आ गया। तो एकदम आसान तरीका है, आप अपनी प्रोफाइल में फ़ोटो कैसे अपलोड करना है, ये पहला तरीका आपने सीख लिया। अब दूसरा, आपको प्रोफाइल यदि अपडेट करना है तो प्रोफाइल कैसे अपडेट करेंगे आप। प्रोफाइल अपडेट करने के लिए आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है।
अब देखिए आपको यहाँ सारा डिटेल दिखाई देगा आपका, आपका आईडी, आपकी ज्वाइनिंग डेट, आपका नाम, आपने जो नाम लिखा हुआ है। तो एज़ पर पैन कार्ड, आपके पैन कार्ड में जो नाम है वही नाम यहाँ पर होना चाहिए, इसका विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो भी आईडी आपसे बनवाई जाती है उस आईडी पे बनने जब आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपको जो यहाँ पर नाम फिल करना है वो as per PAN card fill करना है। तो जितने भी नए लोग जुड़ रहे हैं वो ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर आपको जिनका रजिस्ट्रेशन आप कर रहे हैं उनका यहाँ पर रेफरल यदि आप लिंक दे रहे हैं तो उनको पहले बता दें कि भाई यहाँ पर आपको पैन कार्ड के हिसाब से नाम लिखना है, वही नाम आपके बैंक पासबुक में भी होना चाहिए। चलिए अब हम यहाँ पर नाम देख लेते हैं सही है कि नहीं, नहीं तो हम उसे करेक्शन कर देंगे।
नाम सही है। चलिए अब यहाँ पर हम पिता का नाम लिखेंगे, father's name as per ID लिखेंगे, जो भी लिख रहे हैं हम यहाँ पर फादर्स नेम लिख दिया हमने यहाँ पर देखिए।
अब यहाँ पर सिटी लिखेंगे हम। इसके बाद स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। ये हमने स्टेट लिख दिया। अब नीचे चलेंगे हम। अब देखिए पिन कोड, तो यहाँ पर आपको अपना पिन कोड लिख देना है। इसके बाद आधार नंबर, यहाँ पर आपको आधार नंबर फिल करना है। यदि आपके पास अभी आधार नंबर नहीं है तो आप बाद में अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपको एड्रेस, तो यहाँ पर एड्रेस फिल कर देंगे। इसके बाद नॉमिनी नेम, तो आपको यहाँ पर आपका नॉमिनी का नेम लिखना है और यहाँ पर रिलेशन सेलेक्ट कर लेना है कि वो क्या रिलेशन है आपका जिनको आप नॉमिनी बना रहे हैं। फादर्स है, मदर्स है, वाइफ है, हस्बैंड है, ब्रदर है, सिस्टर है, सन, डॉटर, जो भी है रिलेशन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपडेट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर जब तक हम नॉमिनी का नाम फिल नहीं करेंगे तब तक ये अपडेट नहीं होगा फॉर्म। तो हम यहाँ पर प्रोफाइल अपडेट कर देंगे इस तरह से।
ये देखिए यहाँ पर आपका प्रोफाइल अपडेटेड हो गया है। यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे। तो इस तरह से आप, आप घर बैठे प्रोफाइल को अपडेट कर सकते हैं। प्रोफाइल सेक्शन पर जाकर आप अपना फ़ोटो अपडेट कर सकते हैं, आपका जो प्रोफाइल है वो अपडेट कर सकते हैं। ये अपडेट होने के बाद ही आपको केवाईसी करना है, इसके पहले केवाईसी नहीं करना है। आपको आपकी जन्म तारीख सारी चीज़ें सही कर लेना है प्रोफाइल में, उसके बाद केवाईसी करना है। ध्यान रखिएगा। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसी ही जानकारियाँ मिलती रहें। आपको पता होना चाहिए हम आपके लिए अच्छी जानकारियाँ लेकर आते रहते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।